बाजार में जब हम ऐसे छोटे सा teddy bear देखते हैं तो कितना प्यारा लगता है, बहुत ही मन करता है कि हम भी ले लें या इससे बच्चों को लेकर गिफ्ट दे दे, या बच्चे लोग जिद करते हैं कि हमें इस तरह का teddy bear चाहिए। और आप में से कई लोग सोचते होंगे क्या हम इसे बना सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं। मेरी वीडियो को देखकर, और pattern मैं फ्री देती हूँ, आप वहाँ से लेकर इसको बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रेनू दर और आप देख रहे हैं मेरी channel soft toys made in India. आज मैं आपके लिए लेके आई हूं एक और teddy bear, बहुत छोटा सा क्यूट सा प्यारा सा, 30 सेंटीमीटर का ये है, इसकी हाइट है 30 सेंटीमीटर। इसमें मैंने जिप लगाई है जहां पर आप इसको फिल कर सकते हैं, और इसको मैंने एक यहाँ पर देखिए हैंगिंग तरह का भी बना रखा है, बहुत प्यारा सा है। इस वीडियो में मैंने कोशिश की है कि छोटी-छोटी बारीकियां आपको दिखा सकूं, बता सकूं कि किस तरह से जो बिगनर है वो भी इजीली इसको बना सकते हैं। इस मेरी वीडियो को देखकर वो भी इजीली घर में बैठ के teddy bear, इस तरह के प्यारे प्यारे टेडी बियर्स बना सकते हैं। तो इसका pattern आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगा जो बिल्कुल फ्री है, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो, 30 सेंटीमीटर का ये छोटा सा teddy bear. मटेरियल में सबसे पहले आपको कटिंग pattern चाहिए जो आपको मेरी वेबसाइट से मिल जाएगा, W W W dot Renu's creative hub dot com, free है, आपको वहाँ पीडीएफ में मिल जाएगा। आप लोग इसको डाउनलोड कीजिए और ए फोर साइज़ में प्रिंट निकाल के यूज़ कीजिए। उसके अलावा कपड़ा चाहिए, कपड़े में देखिए मैं ये पॉलीबॉय यूज़ कर रही हूँ। ये कपड़ा कॉम्बिनेशन में आप कलर अपने हिसाब से जो भी आपके पास अवेलेबल हो यूज़ कीजिए। मैं पिंक कलर यूज़ कर रही हूँ, ये मेरे को 18 सेंटीमीटर चाहिए मेन बॉडी बॉडी बनाने के लिए। कॉम्बिनेशन में मैं इसमें क्रीम कलर या ऑफ वाइट कलर ले रही हूँ, ये मेरे को 24 सेंटीमीटर चाहिए। ये छोटा सा टुकड़ा चाहिए वाइट फेल्ट का इसकी नोज़ बनाने के लिए, और नो, नोज़ का जो ऊपर का पॉइंट होता है उसको बनाने के लिए मेरे को एक और फेल्ट चाहिए। रेड लीजिए, ब्लैक लीजिए, वाइट लीजिए, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप अपने हिसाब से कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। उसके अलावा आपको चाहिए पेन पेंसिल या टेलर चौक मार्क करने के लिए कपड़े पे, और सीजर कट करने के लिए कैंची, सुई धागा सिलने के लिए। देखिए जिनके पास मशीन है वो मशीन से भी सिल सकते हैं। और इसमें ये बड़ी वाली सुई भी चाहिए होती है, जब भी आप टेडी या कोई भी सॉफ्टवेयर सॉफ्ट टॉयज़ का काम करें तो आपको ये बड़ी वाली सुई चाहिए होती है इसकी नोज़ वगैरह बनाने के लिए। तो उसके अलावा ये मैं थ्रेड यूज़ कर रही हूँ इसकी नोज़ के लिए। आप ब्लैक ब्राउन जो भी आपके पास अवेलेबल हो, ये एम्ब्रॉयडरी वाला थ्रेड है, इसको यूज़ करेंगे। आईज चाहिए teddy bear की, ये आपको अवेलेबल हो जाएगी जहाँ से आप सामान लेंगे। और ये छोटा सा कोई रिबन चाहिए सजाने के लिए, एक छोटी सी ये चाहिए आपको जिप पीछे से, क्योंकि मैं जिप वाला बना रही हूँ। उसके अलावा आपको चाहिए पॉलीफाइबर फाइबर वूल फिल करने के लिए कोई 100 ग्राम के करीब। तो ये मटेरियल है, चलिए शुरू करते हैं।
देखिए, अब सबसे पहले हमने कपड़े पे मार्किंग शुरू करनी है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस कपड़े में फर है तो आपको इसमें ना डायरेक्शन चेक करनी है। फर की हमें डायरेक्शन चेक करनी होती है। आप जो भी मेरी कटिंग देखेंगे, आप देखेंगे कि उसमें मैं ये इस तरह के एरो देती हूँ। एरो का मतलब होता है फर की डायरेक्शन। तो ये एरो का मतलब नीचे की तरफ है, यानी कि इसमें फर की डायरेक्शन नीचे के साइड होनी चाहिए। अब वो कैसे आपने रखना है, देखिए सबसे पहले तो आप इसको यहाँ पर चेक कीजिए कपड़े को। देखिए ये फर की डायरेक्शन है, आपको ऐसे भी पता चलेगा। अगर इसको ऐसे करेंगे देखिए उखड़ रहा है, ये बाल इसके उखड़ रहे हैं। इस तरह से करेंगे तो ये बिल्कुल ये डायरेक्शन है इसकी। तो ये डायरेक्शन को आपको अपनी तरफ रखना है, यानी कि इसको आपको कपड़े को इस तरह से बिछाना है। तो जो फर की डायरेक्शन है वो आपको नीचे की तरफ होनी चाहिए, यानी कि ये देखिए जैसे ये इस तरफ है तो ये इस तरह से करके हमने इसको उल्टा बिछाया। उल्टा बिछाने के बाद में आपने इसको ये रखना है इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में एरो बना है। तो इस तरह से रख के आपने इस कपड़े के ऊपर पेन से मार्क कर देना है। अब जैसे कि हमको ये दो पीस काटने हैं तो दो पीस हमको एक रिवर्स काटना है, एक इस तरह से रख के काटना है और दूसरा पीस इसका उल्टा कटेगा, यानी इस तरह से हम इसको रिवर्स करेंगे। अब आप इसको एक पीस इस तरह से रख के काटिए, दो पीस मैंने लिखा होगा one reverse, one R E V लिखती हूँ मैं, आर ई वी का मतलब होता है रिवर्स। तो एक इस तरह से रख के पीस रख कटे कट मार्क कीजिए और दूसरे को इस तरह से रखिए और उस पीस को आप मार्क कीजिए। देखिए अब इसको मार्क भी करना मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मैंने रखा है, ये नीचे का थोड़ा सा ये बॉर्डर का पोर्शन ही मैं छोड़ देती हूँ। तो इसको इस तरह से रखेंगे कपड़े को, और आपने ये कोशिश करनी है कि आपका कपड़ा वेस्ट ना हो, जितना हो सके आप इसकी जगह को यूटिलाइज कीजिए। जहाँ पर भी आपको छोटी सी जगह मिले, जो छोटे छोटे पीसेस हैं वो आपको छोटी छोटी जगह पे आ, निशान बना लेना है जहाँ पर भी। तो आपको कोशिश करनी है कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा कपड़ा यूज़ हो जाए और वेस्ट बहुत कम हो। इस तरह से बिल्कुल रख के आप इसको पिन भी लगा सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये हिल रहा है या वो हो रहा है तो आप बीच में कहीं पर पिन इसको लगा दीजिए और पिन लगाने के बाद में आप इसको इस तरह से मार्क कर लीजिए। देखिए मैंने एक मार्किंग कर ली है। अब इसको मैं इसी तरह से यहाँ पर पलटती हूँ और यहाँ पर मैं एक और पीस की इस तरह से मार्किंग कर लेती हूँ।
देखिए अब मैंने मार्किंग कर दी है, आप जैसे देख सक रहे हैं मैंने पूरे जो भी पीसेस है जो पिंक में काटते थे उनको पिंक में मैंने कट कर लिया है। जैसे कि बॉडी, मेन बॉडी के दो पीसेस हैं और ये बैक हेड है, इसका सिंगल ही पीस है, ये इसका फेस है, साइड फेस, इसके दो पीस थे, एक इस तरह से और एक रिवर्स करके। ये इसके हैंड्स हैं दो पीसेस, लेग्स है दो पीसेस और ईयर्स के दो पीस, दो पीस इसमें काटे हैं, दो पीस इस वाले कलर में किए हैं मार्क, क्योंकि दो पीस इस कलर का और दो पीस इस कलर का बनाऊंगी। फुट पैड भी मैं इसी कलर का और एक चीज सेंटर की बॉडी है, फ्रंट बॉडी, वो भी मैंने इसी कलर में मार्क किए हैं। अब देखिए आप देख रहे होंगे कि मैंने कोशिश की है कि कपड़ा कम से कम वेस्ट हो, जो साथ साथ में जहां पर आ रहा था वहां पर मैंने इसको मार्क कर लिया। अब इसको कटिंग करने के लिए आपने क्या करना है, देखिए एक तो सिंपल सीजर लिया और कट करना शुरू कर दिया, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि इसमें फर है, तो अगर आप इस तरह से काटेंगे ना, जैसे कि सिंपल हम कट, कपड़े को काटते हैं इस तरह से कट करके करेंगे तो इसकी ये फर जो है साइड साइड के पूरे कट के नीचे बिखर जाते हैं। तो आपको ये कोशिश करनी है, या तो आप छोटी सी सीजर लीजिए या बड़ी, जैसे कि मैं दिखाती हूँ आपको कि छोटी सी सीजर से, ये देखिए छोटी सी सीजर है, इससे भी आप कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास अगर वो कटर है तो वो ज्यादा बेटर रहता है, क्योंकि कटर से फिर ये फर नहीं कटता, खाली ऊपर का कपड़ा कटता है। तो आपने क्या करना है, खाली इस कपड़े को लेना है इस तरह से और आपने कट कर देना है। आप बड़ी से भी ऐसा कर सकते हैं, अगर आपकी बड़ी जो कैंची है, जो सीजर है, उसमें अगर नोक है तो आपने ये सिर्फ ऊपर का जो कपड़ा है, ये जो बैक साइड में कपड़ा है, इसको सिर्फ कट करना है। ये देखिए इस तरह से ये फर नहीं कट रहा है, आप इससे भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ नोक नोक से काटना है आपको, पूरे इससे नहीं। आपने बस ये कोशिश करनी कि सिर्फ ये ऊपर का जो कपड़ा है इसके बैक साइड में वो कटे। ये देखिए, ये देखिए फर बिल्कुल नहीं कट रहा है, बिल्कुल भी सेफ रह रहा है। अगर मैं इस तरह से इसको पकड़ के काटूंगी तो ये पूरा फर जो है यहाँ से कट के ये नीचे पूरा बिखर जाएगा और ये अच्छा भी नहीं लगेगा, साइड साइड में ये पूरा खाली हो जाएगा। तो आप चाहे कटर जो वो होता है कटर, उससे भी आप रख के इसको कट कर सकते हो, उससे भी खाली ऊपर का कपड़ा कटेगा। नहीं तो आपके पास छोटी सी सीजर है तो इससे इस तरह से कट कर लीजिए, जैसा भी आपको कन्वीनियंट हो, जैसा आप कर सकते हैं उस तरह से आप इसको कट कर सकते हैं। ये इस तरह से कटना चाहिए। देखिए इसको मैं खींच रही हूं तो नीचे का फर अलग हो रहा है, नहीं तो मेरी ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी होने वाली है आप, क्योंकि मैं थोड़ा इसको डिटेल में आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पर टेडी बियर्स मेरे चैनल पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। कोशिश की है कि सब में आपको इजी वे लगे और इजी से आप लोग बना सकें, पर इस वाले को मेरे को लगा कि थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल में बताऊं, इसीलिए थोड़ी सी अगर बड़ी हो जाएगी तो प्लीज़ आप देख लीजिएगा, जिसको बनाना है वो देख लीजिए पूरे एंड तक। कोशिश करूंगी कि छोटी से छोटी चीज़ को कवर करने की कोशिश करूंगी इस वाले वीडियोस में। तो ये सिंपल हम teddy bear बना रहे हैं, छोटा सा थर्टी सेंटीमीटर। तो इस तरह से आप सारे पीसेस को कट कर लीजिए।
अब देखिए मैंने सारे पीसेस की कटिंग कर दी है। अब हम इसको ज्वाइन करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे हम इसका बॉडी बना सकते हैं, फेस बना सकते हैं, आपकी जो मर्जी। जैसे इसमें ईयर्स हैं, देखिए मैं आपको बताना चाह रही हूँ, ये ईयर्स आपको चार पीसेस काटने, फोर पीसेस। तो दो मैंने एक कलर में काटे और जो मैं इसका कॉम्बिनेशन ले रही हूँ दो इसमें। तो जो पिंक में काटा है वो भी एक इस तरह से रख के काटा है और एक रिवर्स करके काटा है। तो ये जो दोनों है देखिए ये इस तरह से है। तो एक मैंने इस तरह से रख के काटा और दूसरे को मैंने इस तरह से करके किया। इसी तरह से मैंने यहाँ इसमें भी सेम वही लिया है कि एक इस तरह से करके और एक इस तरह से करके। तो ये आपकी इस तरह से आपने ये चार पीसेस काटने। अब आपने दो को मिलाना है और इसको साइड में सिलाई लगानी है। बस ये कोशिश कीजिएगा कि जो फर है वो अंदर की तरफ जाए इस तरह से और इसको सिल लीजिएगा। अब जैसे कि मैं मशीन से सिल रही हूँ, मैं आपको वो भी दिखाऊंगी, लेकिन जिनके पास मशीन नहीं है तो वो हैंड से सिलेंगे, तो उनके लिए मैं बता रही हूँ हाथ से किस तरह से सीते हैं। देखिए अब दोनों पीसेस को लिया है मैंने। कोशिश कीजिएगा कि फर जो है अंदर की तरफ रहे और इसको धागे को गांठ मार दी है एक साइड से और आपने इस तरह से लेना है। अब देखिए आपने हाथ घुमा के ये इस तरह से सिलाई करनी है। देखिए इसको इस तरह से बंद कीजिए और इसी तरह से आप साथ साथ में सीते जाइए, हाथ घुमाइए और थोड़ा थोड़ा लेते इसको इस तरह से, इसी तरह से आपने ये पूरा सिलना है। अब कई लोग इसमें इस तरह की, वैसे ज़्यादातर जो जो हम सॉफ्ट टॉयज या टेडी बियर्स बनाते हैं तो यही वाली स्टिच करते हैं। ये देखिए ये पूरा बंद हो गया यहाँ से और स्टिच आपकी दिख भी नहीं रही है, पूरी तरह से ये बंद हो जाता है। बस यही कोशिश करनी है कि फर को इस तरह से अंदर करते हुए, ये फर आपने जब मशीन में सिलेंगे तब भी आपने कोशिश करनी है कि फर अंदर की तरफ से रहे। और कई लोग अब इसको इस तरह से सीते हैं, जैसे कि यहाँ से लिया ये इस तरह से और फिर पीछे से दोबारा से लेके इस तरह से सिल लिया। ये देखिए इस तरह से पीछे से लिया, फिर से सिल लिया। अब लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि ज़्यादातर इसकी जो ये वाली सिलाई है यही इसको इंटरलॉक टाइप की हो जाती है, बंद हो जाता है। तो इसी तरह से आप इसने इसको ये ईयर्स दो दो, एक पिंक और एक वो लेके तो आपस में आप इसको सिल लीजिए। ये देखिए इधर से ये बंद हो गई है पूरी तरह से, ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से आपने ये ईयर्स दोनों ज्वाइन करके रेडी कर लीजिए। मैं आपको मशीन में भी दिखाती हूँ किस तरह से सीना है।
देखिए अब मशीन से सिलने के लिए ये दो पीसेस लिए मैंने और इनको सबसे पहले मैंने, आप कोई भी चीज़ ले लीजिए, जैसे मैंने ये ट्वीज़र लिया है, इससे मैंने सबसे पहले इनके जो ये फर है ना, इनको अंदर कर दिया इस तरह से। और सिंपल मेरे पास देखिए सिंपल सिलाई मशीन है, मैनुअल है, ये कोई इसमें मोटर भी नहीं लगी हुई है, तो मैं इसी से काम करती हूँ। जिनके पास मोटर है तो और भी अच्छी बात है, या जिनके पास लेटेस्ट है वो तो उससे भी अच्छा है। मेरे पास ये बहुत पुरानी मशीन है, मैं इसी से काम करती हूँ सारा अभी फ़िलहाल। तो आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने इस तरह से रखा है इसके नीचे, और सिंपल जैसे आप सिलते हैं कोई भी चीज़ वैसे हम इसको सिलेंगे इस तरह से। बस आपने सिर्फ यही काम करते जाना है कि साथ साथ में इसको जैसे आप घुमाते जाएंगे, जिस शेप में सिलते जाएंगे, जो इनके ये फर है इसको आपने इस तरह से कोई भी चीज़ लेके उसको अंदर करते जाना है। देखिए सिंपल इस तरह से, देखिए बस इसी तरह से आपने ये सिलना है। मोटर वाली हो तो और अच्छी है, एकदम फर्स्ट क्लास से चलती है। मेरी थोड़ी पुरानी है। शेप का ध्यान रखिएगा, शेप के अकॉर्डिंग ही आपने चलानी है, क्योंकि शेप खराब हो जाएगी तो फिर इसकी इसकी जो लुक है वो अच्छी नहीं आएगी। ये देखिए सारे मैंने अंदर कर दिए बंद, थोड़ा सा शेप के लिए घुमा रही हूँ। ये देखिए अब इसकी ईयर्स हमने बना लिए हैं। थोड़ा सा अगर एक और चीज़ मैं इसमें बताती हूँ फिनिशिंग के लिए, देखिए कई बार ना इसकी ये जो इसकी ये फर है ये अंदर बंद हो जाते हैं। वैसे तो हम कोशिश करते हैं कि ना हो, लेकिन अगर इस तरह का हुआ तो आप सुई से या किसी भी चीज़ से इसके फर को इस तरह से निकाल के फिनिशिंग टच इसको दे सकते हैं, क्योंकि फर में ऐसी चीज़ें होती रहती हैं, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि किस तरह से आपने इसकी फिनिशिंग लानी है। तो अगर किसी में आपको इस तरह से लगे कि यहाँ पर जैसे बंद हो रहा है सिलाई में, तो आप इसको सुई से या कोई भी चीज़ से आप इसको इस तरह से फर को सिलाई में से देखिए इजीली निकल जाता है। अगर बंद भी हुआ हो तो ये इस तरह से इसकी शेप आ जाती है। देखिए इसके ईयर्स बन गए अच्छे से। अब देखिए ईयर्स हमने जोड़ दिए हैं, मैंने सीधे कर दिए हैं दोनों को जोड़ के। अब हम इसका ये फेस में ज्वाइन कर लेते हैं आपस में। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर जो ये मैंने मार्क लगाया है ये है ईयर्स लगाएंगे यहाँ पर, और ये डाट होता है, इसको डाट बोलते हैं। डाट का मतलब होता है आपने इस दोनों को यहाँ पर इस तरह से रख के और आपस में सिलाई लगा देनी है। अच्छा, अब आप इसको दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप इसको कट कर लीजिए फिर दोनों को सिल लीजिए, नहीं तो अगर जैसे ये कपड़ा ज्यादा मोटा नहीं है, अगर मोटा हो तो कट करके ही सिलते हैं हम, मैंने पीछे कई सारे टेडी बेयर्स में दिखाया है। तो आपको इस तरह से ये रखना है और यहाँ से लेकर इस तरह से सिलाई लगा देनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। सिंपल सिल लेना है इसको यहाँ से। तो ये दोनों फेसेस में डार्ट्स हैं, उनको सिल लीजिएगा। उनको सिलने के बाद में जो ये वाला पोर्शन है फोरहेड का, ये आपने सिलना है इस तरह से आपस में। ये इस तरह से रखिए और यहाँ पर ये फोरहेड का पोर्शन ज्वाइन कर लीजिए। ये यहाँ ज्वाइन कर लीजिए और इन दोनों डार्ट्स को सिल लीजिए। देखिए अब इस तरह से मैंने ये सिलाई किया है। ये देखिए मैं आपको ध्यान से दिखा दूं, यहाँ से यहाँ ये नीचे से चौड़ा होगा और ऊपर से यहाँ पर कम होते जाएगा, ट्रायंगल की शेप में ये आएगा। तो इस तरह से ये डार्ट बनाना होता है। मैंने इसमें कट नहीं किया क्योंकि कपड़ा पतला है तो चलेगा, अगर मोटा है आप इसको कट करके भी आपस में जोड़ सकते हैं। तो एक तो ये दोनों साइड से डार्ट्स बना दिए हैं मैंने, ये देखिए, और दूसरा जो सेंटर का पोर्शन है वो मैंने सिल दिया है। अब आप इसमें जहां पर आपने ये ईयर्स का निशान बनाया है ना, वहां पर आप इसके ये ईयर्स हम इसको जोड़ेंगे। अब इसको किस तरह से जोड़ना है, देखिए ये जो हिस्सा है ये अंदर की साइड जाएगा, तो आपने इस तरह से ये ज्वाइन करना है इसको। तो आप चाहें तो इनको यहाँ पर निशान की जगह पिन से भी, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, बराबर इस तरह से देखिए मार्क एकदम बराबर आ रहा है क्योंकि मैंने ये पेपर पे ही मार्क कर लिया था, उससे लगाया तो एकदम से बराबर आता है। नहीं तो आप इस तरह से इसको जोड़ के और जो मतलब गैप में कर सकते हैं। तो ये अंदर की तरफ रहेगा, तो इसको इस तरह से रख के आप इसको यहाँ पर पिन अप कर सकते हैं। उसके बाद आप इसको एग्जैक्ट इस जगह पे जोड़ सकते हैं। तो ये इस तरह से आपने रखना है। तो इसको अभी हम, ये देखिए इस तरह से आया ये, इसको अभी ऊपर से आप एक एक सिलाई लगा दीजिए, तो ईयर्स हमारे इस तरह से ये इसमें लग जाएंगे। देखिए अब इस तरह से ये ईयर्स मैंने सिलाई लगा दी है दोनों तरफ से, तो ये इस तरह से हमारे इसके ईयर्स जुड़ गए हैं। अब हमने क्या करना है, देखिए यहाँ वाला पोर्शन जो हमारा ये राउंड वाला पोर्शन बना है, इसमें अब ने अब हमने ये मजल जोड़ना है। ये मजल है, ये मैंने फेल्ट में काटा हुआ है। इसको अब आपने यहाँ से यहाँ से लेकर ये जो राउंड वाला पोर्शन है ये इस राउंड में आपने ज्वाइन करना है। तो सबसे पहले तो हम इसका सेंटर ले लेंगे, क्योंकि इसका सेंटर तो हमें पता है, ये वाली जो सिलाई है इसका सेंटर है, तो हम इस मजल का भी सेंटर ले लेते हैं। तो इसको इस तरह से देखिए बिल्कुल इस तरह से करेंगे और यहाँ पर एक मार्क लगा देंगे। अब आपकी मर्जी है, आप पेन से निशान बनाइए या छोटा सा इसको इस तरह से एक कट लगा दीजिए, उससे भी हो जाता है, नहीं तो एक पेन से या मार्कर से आप इसको चौक से मार्क कर दीजिए। तो ये सेंटर का पोर्शन है। सेंटर का पोर्शन आपने इस सेंटर से ज्वाइन करना है, यहाँ से और यहाँ से देखिए ये पूरा यहाँ तक ये जो राउंड वाला पोर्शन है ना, ये आपने जोड़ना है इसके यहाँ तक पूरा। तो ये यहाँ से लेके इस तरह से आएगा, देखिए ये पूरा यहाँ तक जुड़ जाएगा ऐसे करके। तो इसी तरह से ये यहाँ से भी आपने जोड़ना है, लेकिन मैं इसको सेंटर से ही जोड़ने की कोशिश करती हूँ। उससे क्या होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट इसकी मजल की ही मेन होता है टेडी की शेप। अगर मैं मजल के शेप में फर्क आ गया तो फिर आपके टेडी की शेप वैसी नहीं आएगी। तो मैं हमेशा क्या करती हूँ, मैं सेंटर से जोड़ती हूँ। या फिर आप इसको एक काम कीजिए, यहाँ पर एक छोटा सा एक सिलाई लगा दीजिए यहाँ पर सुई से। उसके बाद में आप मशीन से यहाँ से लेकर यहाँ तक ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल आराम से हो जाएगा। देखिए अब मैंने ये जोड़ दिया है, देखिए यहाँ से सिलाई लगा दी है पूरे यहाँ तक। अब ये इस तरह से इसका मजल ज्वाइन हो गया है। अब आपने क्या करना है, जो ये वाला पोर्शन है ना, इसको इस तरह से कीजिए और ये जो पोर्शन है इसको आपस में सिल लीजिए। ये पिंक वाला थोड़ा पोर्शन और ये यहाँ का पूरा पोर्शन, यानी कि ये जो फेस का ये वाला हिस्सा है ये वाला, और जो ये मजल का हिस्सा आएगा ये वाला हिस्सा, तो यहाँ से यहाँ आप इसको जोड़ दीजिए, ज्वाइन कर लीजिए आपस में। ये देखिए अब ये सिलाई लग गई है। अब इसका यहाँ पर हमने ये मजल में नोज का पोर्शन ऐड करना है। ये देखिए इस तरह से ये इसकी शेप आई है, ये teddy bear की, ये इसके ईयर्स भी लग गई, इसका फ्रंट फेस है। अब आपने यहाँ पर आ, इसका ये नोज हम ज्वाइन करेंगे इस तरह से करके। तो ये कोना वाला पोर्शन आप इस नीचे वाली सिलाई पे रखिएगा, यहाँ पर एक सेंटर का निशान बना के, यहाँ पर भी जैसे आप देख रहे हैं इसको इस तरह से कीजिए और एक सेंटर का निशान बना लीजिए। ये देखिए जैसे मैंने एक मार्क लगा दिया छोटा सा, इसी तरह से आप भी लगा दीजिए। और इसको लेके देखिए यहाँ पर भी मैंने मार्क लगा दिया, मैंने थोड़ा इसमें कट किया हुआ है, तो इसको उल्टा करके ये सीधा वाला ये सीधा पोर्शन है, ये उल्टा है, तो उल्टा करके आप इसने यहाँ से करके इस तरह से पूरा राउंड में इसको जोड़ दीजिए, इस शेप में इसको इस तरह से सिलाई लगा दीजिए ऐसे करके, और इसको ऐसे करके सिल लीजिए इसको पूरा इस तरह से, तो ये नोज इसकी बन जाएगी। ये नोज मैंने सिल दी है, देखिए इसके ऊपर मैंने मशीन लगा दी है। उसके बाद अब ये देखिए इस तरह से ये नोज इसकी बन के आ गई है। अब हम इसकी आईज लगाते हैं। देखिए आईज में आप देख रहे हैं कि मैंने ऑलरेडी निशान लगा दिए थे। अगर आप निशान नहीं तो आप अपना नाप के भी इसको यहाँ से करीब सिलाई से दो उंगल छोड़ के, यहाँ से भी दो उंगल छोड़ के और नीचे से एक उंगली छोड़ के आप इसको निशान लगा दीजिए और यहाँ पर आप इसको आईज लगा दिए। अब जैसे कि मैंने कटिंग में ही निशान बना रखा था तो मैंने उसके हिसाब से यहाँ पर निशान बना लिया था। तो उसके बाद में आप इसको देखिए इस तरह से ये डाला मैंने और उसके बाद में आपने इसकी ये वॉशर फिट कर दी। तो वॉशर इस तरह से ये फिट हो जाती है, ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से हम दूसरी आईज भी लगा देते हैं इसकी। तो ये दोनों आईज इसकी लग गई।
दोनों में वॉशर अच्छी तरह से फिट कर लीजिए। ये देखिए अब इसकी ये आईज लग गई है, हमारे teddy bear का ऑलमोस्ट फेस रेडी है। अब इसको आपने बैक हेड में जोड़ना है, जो ये बैक हेड है इसमें आपने इसको ज्वाइन करना है। तो देखिए इस तरह से इसको सीधा रखा है मैंने इसको। आ, इसका भी आप सेंटर पोर्शन ले सकते हैं, निशान बना सकते हैं और उससे आपको एग्जैक्ट ये होगा कि बिल्कुल इसका जो हेड है वो सेंटर में आ जाएगा। तो यहाँ पर एक निशान बना दीजिए, कट लगा दीजिए, जो भी आपकी आपको लगे कि ठीक है। अगर आपके पास चौक है तो उससे कट लगा दीजिए। ये आया है। अब इसको इस तरह से सीधा रखेंगे और देखिए ये एक छोटी सी डोरी है मेरे पास, इसको भी आप हैंगिंग अगर बनाना चाहते हैं तो आप इसको भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं हैंग लगाने के लिए। जैसे इस तरह से होता है ना, वो टेडी के ऊपर वो हैंग हो जाता है, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं। तो इसको आप इस तरह से रखेंगे सेंटर में और ये वाला जो पोर्शन है देखिए ये सेंटर पोर्शन आपने यहाँ से रख के और ये आई ईयर्स को अंदर करके और इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। यहाँ से देखिए यहाँ से पूरा ज्वाइन हो जाएगा। जो ईयर्स है उनको अंदर की तरफ रखेंगे आप, और जो ये वाला पोर्शन है इसको मैंने यहाँ पर सेंटर जो मैंने निशान बनाया था, ये देखिए कट मैंने लगाया है, यहाँ पर मैं इसको इस तरह से रखूंगी और इसको इसके ऊपर, और ये पूरा मैं राउंड में यहाँ से यहाँ तक पूरा ऐसे सिल लूंगी और ये बैक हेड इसका बंद हो जाएगा। ये अब इसको बैक हेड भी ज्वाइन हो गया है। तो हमारा जो टेडी का हेड है ये ऑलमोस्ट, मतलब ऑलमोस्ट क्या, ये रेडी हो चुका है। ये देखिए ये हमारा कितना प्यारा सा बना है। ये हैंगिंग के लिए भी बन गया है, कितना प्यारा सा इसका फेस बना हुआ है टेडी का। अब इसमें क्या करते हैं, देखिए एक और चीज़ इसमें कीजिएगा आप, जो ये मजल है इसमें हम यहाँ पर एक कोई कपड़ा लगा देते हैं, तो उससे क्या होता है, जो इसके बीच में हम स्टफिंग भरेंगे ना, फिल कॉटन भरेंगे, फाइबर भरेंगे, तो वो बिल्कुल उसी जगह पर रहेगी, इधर से बाहर नहीं आएगा। तो नोज इसका बिल्कुल एकदम से हार्ड स्टिफ रहता है। तो उसके लिए आप कोई भी पुराना कपड़ा जो भी आपके पास हो, जैसे कि मैं ये वाला ले रही हूँ, कोई भी हो, वो इस तरह से एक सर्कल काट के आप इसको यहाँ पर जोड़ दीजिए और किसी जगह पे आप थोड़ा सा यहाँ पर जैसे थोड़ा सा छोड़ के बाकी आप इसको ज्वाइन कर लीजिए पूरी तरह से। तो जब हम इसमें फिल करेंगे तो ये इससे बाहर नहीं आएगा, ये बिल्कुल इसमें स्टिक रहेगा अंदर से। तो मजल एकदम से स्टिफ सी रहती है, मतलब हार्ड सी रहती है मजल। तो इस तरह से आपने इसको ये करना है और एक साइड से छोड़ दीजिए, उधर से ही फिर हम इसको बाद में फिल करेंगे। ये देखिए अब ये मैंने लगा दिया है, यहाँ पर मैंने खोल दिया है और यहीं से मैं थोड़ा मतलब छोड़ दिया है इसको, यहीं से मैं इसको थोड़ा थोड़ा कॉटन लेके इसको पूरे तरह से फिल करेंगे हम।
देखिए अब ये मजल को मैंने फिर जो थोड़ा टुकड़ा था, जो खुला हुआ पोर्शन था ना, उसको भी बंद कर दिया। वो नहीं भी करें तो चलता है, अंदर ही रहता है, पर मैंने कर दिया इसको बंद। तो इस तरह से ये टेडी का फेस बन के बिल्कुल रेडी है। अब हम इसकी बॉडी को ज्वाइन करते हैं, इसको साइड पे रखिए। अब सबसे पहले हम लेते हैं इसका ये बैक बॉडी है, ये भी दो पीसेस आपने काटना था, वन रिवर्स, ये मैंने पहले दिखा दिया आपको, एक इस तरह से रख के और एक इस तरह से रख के, ये डायरेक्शन है फर की। अब इसमें सबसे पहले मैं ये पोर्शन इसका ओपन छोड़ना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्योंकि यहीं से हम इसको फिल करेंगे, आ, सीधा भी यहीं से करेंगे, फिल भी यहीं से करेंगे। अब इस पोर्शन में मैं इसमें जिप लगा रही हूँ, चेन लगा रही हूँ। आप वैसे भी छोड़ सकते हैं, बाद में सिल सकते हैं, जैसे कि बाकी मेरे टेडी बियर्स में मैंने दिखाया, पर इसमें मैं आपको जिप लगा के दिखा रही हूँ। तो इसके साथ में हम इसको अब ये जो जिप है छोटी सी है मेरी, ये मैंने इनविजिबल ली है, आप कोई भी जिप ले सकते हैं, नॉर्मल वाली जो भी आपको मिलती है। तो इसको सबसे पहले हम ये लेंगे और देखिए इसको जिप को हम उल्टी तरफ से रखेंगे और इसको यहाँ पर हम इसको इस तरह से यहाँ तक जोड़ देंगे, इस तरह से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए ऐसे करके ये फर सारा अंदर कीजिएगा, फर को इस तरह से अंदर कीजिएगा, अंदर की तरफ, और यहाँ से ये रखिए और ऐसे सिलाई लगा दीजिए, क्योंकि बाद में ये इस तरह से हो जाएगा तो ये सीधी आ जाएगी। ये उल्टा तरफ है जिप का, मैं इसमें इस तरह से ये जोड़ रही हूँ। तो यहाँ से जोड़ने के बाद में उसके बाद जो दूसरा वाला पोर्शन है उसको यहाँ पर जोड़ेंगे आप इस तरह से, तो ये हमारी यहाँ पर बैक में जिप लग जाएगी। ये इसकी जिप देखिए दोनों साइड से ज्वाइन हो गई है। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे ये मैंने पोर्शन खुला छोड़ दिया था, इसको बाद में हम इस तरह से आपस में ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर इसको भी आप जोड़ दीजिए और ये हमारा इस तरह से ये जिप लग गई है। ये देखिए इस तरह से आया है ये, तो दोनों बैक बॉडी हमारी आपस में जुड़ गई है। अब इसको साइड पे रखते हैं, नीचे का वो पोर्शन जोड़ दीजिएगा। अब लेते हैं ये सेंटर बॉडी, ये देखिए ये सेंटर बॉडी है। अब इसमें हमने हैंड्स और लेग्स जोड़नी है। फ्रंट इसमें मैंने इस कलर में काटा है, एक ही पीस काटना था। तो इधर आपने ये लेग्स जोड़ने हैं, देखिए ये लेग्स हैं इसके टेडी के। तो जो ये वाला पोर्शन है ये जाएगा नीचे की तरफ और ये वाला पोर्शन ऊपर की तरफ। मैं वैसे लिख दूंगी इसमें ये पॉइंट्स, आपको ज्वाइन करने में इजी रहेगा। तो इसको यहाँ पर रखना है इस तरह से और ये पूरा ऐसे राउंड करके यहाँ तक आ जाता है पूरी तरह से। जब आप इसको सिलेंगे ना तब ये पूरा एग्जैक्ट बराबर आ जाएगा, यानी यहाँ पर ये वाला पोर्शन आप इसका जोड़ देंगे। सेम इसी तरह से हैंड्स में करेंगे।
इसमें देखिए एक साइड से थोड़ा ज़्यादा है, एक साइड से थोड़ा कम है, तो उसके हिसाब से जो ज़्यादा वाला पोर्शन है वो नीचे की तरफ रखेंगे और कम वाला पोर्शन ऊपर की तरफ। तो इसको भी यहाँ से, ये जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा राउंड में इस तरह से जब आप इसको जोड़ेंगे तो ये यहाँ तक जुड़ जाएगा। तो अब इसी तरह से इसके ऊपर हम ये रखते हैं, <clears throat> सॉरी, ये देखिए ये है। अब इसको यहाँ से रखेंगे हम ये पोर्शन से और ये यहाँ तक जोड़ देंगे हम, इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। सेम ये वाला पोर्शन इधर आ जाएगा इसमें, और इसी तरह से ये जो हैंड्स हैं, हैंड्स को भी हम यहाँ पर इस राउंड से रख के, इस राउंड से, और पूरा ये यहाँ तक आ जाएगा, इस तरह से जोड़ देंगे। तो ये दूसरा वाला साइड इधर जुड़ जाएगा। तो इस तरह से ये हैंड्स और लेग्स आप इसमें सेंटर बॉडी में जोड़ दीजिए। ये अब हैंड्स और लेग्स इसके देखिए ज्वाइन हो चुके हैं। ये फ्रंट बॉडी में हमने तो इस तरह से इसकी शेप आई है ये फ्रंट बॉडी की। देखिए अब इसको हमने ये बैक बॉडी में ज्वाइन करना है। तो करना कैसे है, देखिए इसको रखेंगे, इसको इस तरह से रखिए सी, सीधा। ये नीचे का पोर्शन मैंने जोड़ दिया था आपस में, जो जिप का नीचे का पोर्शन खुला था वो आपस में आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद में इसको इस तरह से रखना है। देखिए अब यहाँ से हम ज्वाइन करेंगे। ये जो इसका लेग है, ये वाला पोर्शन है, मैं यहाँ से ज्वाइन करूंगी इसको। पहले यहाँ से इकट्ठे ज्वाइन करते हुए यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये शोल्डर आ जाएगा इसका, जो ये शोल्डर का पोर्शन है, ये देखिए यहाँ पर ये ये वाला पोर्शन, ये शोल्डर का पोर्शन इसका यहाँ तक आ जाएगा। तो यहाँ तक आपने इसको ज्वाइन करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। ये आपको दोनों साइडों से करना है। तो इसको ये वाला पोर्शन है, देखिए इसको यहाँ से इस तरह से लीजिए और फिर ये जो बीच का पोर्शन है ये इसमें आ जाएगा राउंड में, और यहाँ से ये पूरा हैंड ज्वाइन करते हुए और ये यहाँ तक, ये इस शोल्डर को आपने यहाँ पर इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ तक हो जाएगा और इसी तरह से ये यहाँ साइड से भी आ जाएगा, यहाँ से और इस तरह से करके और यहाँ तक आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। ये देखिए अब मैंने ये इसके हैंड्स और ये लेग यहाँ तक जोड़ दिए हैं। अब इसका जो नीचे का पोर्शन है इसको आपने जोड़ना है। देखिए अब जो ये लेग का जो दूसरा वाला हिस्सा है, दूसरा वाला साइड, वो आपके इस साइड से ज्वाइन हो जाएगा। ये खुला रहेगा, यहाँ पर हमने फुट पैड लगाने हैं। ये एक साइड से तो जोड़ दिया, जो दूसरा वाला साइड है यहाँ से आप जोड़ते हुए, देखिए यहाँ से जोड़ते हुए जो इसका ये सेंटर का ये जो कोना सा बना है ना, ये बिल्कुल आपके इस जोड़ पे आ जाएगा। ये जो बैक बैक साइड का जो जोड़ है यहाँ पर ये कोना आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से पूरा यहाँ तक आ रहा है, ये देखिए बिल्कुल फिट। तो यहाँ से लेकर इस तरह से पूरी सीधी सिलाई और इसी तरह से दूसरे साइड से भी आप इसको ऐसे ज्वाइन कर लीजिए। तो ये आपका टेडी का पोर्शन बॉडी का रेडी हो जाएगा। उसके बाद फिर जो ये वाला पोर्शन खुला है इसमें हम फुट पैड लगाएंगे।
देखिए अब ये यहाँ पर जुड़ गया है, तो हमारा टेडी का जो बॉडी है ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें हमने यहाँ पर ये जो लेग्स बनाए हैं, इसमें जो ये छूट गया है पोर्शन, इसमें हमने ये फुट पैड लगाने हैं। तो ये जो राउंड वाला फुट पैड है ये इसमें इसको रख के पूरा राउंड से आप सिल लीजिए। तो इसको उल्टा रखिए आप इस तरह से और इस तरह से करके पूरा राउंड में ऐसे सिलाई लगा दीजिए। तो दोनों साइड के फुट पैड आप लगा देंगे तो उसके साथ में ये हमारा इसका टेडी का बॉडी बन के बिल्कुल रेडी है। उसके बाद हम इसके साथ में हेड अटैच करेंगे। ये देखिए अब फुट पैड दोनों साइड से लगा दिए हैं, इसका फुट पैड रेडी है बनके। अब इसको हम हेड जो है इसके साथ में अटैच करेंगे, क्योंकि हम पूरा गोल में अटैच करेंगे क्योंकि हमारे पास चेन है, जिप है, हम यहाँ से खोल के बाद में इसको फिल कर लेंगे। तो जो है इसका ये हेड है इसको भी हम उल्टा करेंगे। देखिए अब इसमें आपने सेंटर का एक मार्क लगा दीजिए। वैसे मैंने पेन से लगा दिया है, लेकिन फिर भी आप इस तरह से करके ये देखिए यहाँ पर छोटा सा कट या पेंसिल का कोई भी मार्क लगा दीजिए। ये देखिए ये हो गया इसका सेंटर का। और इसी तरह से ये यहाँ पर तो हमें पता ही है सेंटर कौन सा है, तो इसका ये सेंटर लेके हम यहाँ से ज्वाइन करना शुरू करेंगे। ये जो सेंटर है इसको यहाँ से ज्वाइन करके और पूरा आपने इसको राउंड में ज्वाइन कर लेना। ये सारा आ जाएगा आपका हेड, जितना पोर्शन है उतना पोर्शन ये देखिए पूरा राउंड में आपके इस तरह से करके ये पूरा इस तरह से इसको राउंड में इसका हेड जो है आपस में जोड़ दीजिए। देखिए अब ये हेड पूरा मैंने जोड़ दिया है पूरा। अब यहाँ से हम इसको जिप मैंने थोड़ी सी खुली रखी थी ताकि यहाँ से हम इसको खोलें, तो जिप को यहाँ से खोल के हम इसको सीधा कर लेते हैं। अब इसको आप यहाँ बैक से फिल कर लीजिए पूरा, इसमें फाइबर फिल करके। उसके बाद हम ये इसकी जिप बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसकी नोज़ की थोड़ी सी माउथ बनाएंगे और इसकी थोड़ी सी आईज़ की फिनिशिंग करेंगे।
देखिए अब हमारा टेडी बनके बिल्कुल रेडी है। मैंने पीछे से फिल करके इसकी जो चेन है, जिप है, वो बंद कर दी है। और इसको अब हम थोड़ा सा एक तो माउथ बनाएंगे और थोड़ा सा आईज की फिनिशिंग टच देंगे। ये मैंने, अगर आपने मेरी पहले की वीडियोस देखी मैंने उसमें भी दिखाया है आपको। मैं इसमें दोबारा से, क्योंकि ये मैं जो बना रही हूँ बिल्कुल एकदम स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल धीरे धीरे बना रही हूँ ताकि जो बिगनर्स है वो अच्छी तरह से सीख ले किस तरह से बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने सुई, बड़ी वाली सुई ली है, इसमें मैंने ये डबल करके ये जो मोटा वाला धागा होता है सिलने वाला वो डाला हुआ है, फोल्ड करके डाला हुआ है। तो इसका जो ये नोज की जो सेंटर की लाइन है इसके यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ से एक उंगली छोड़ के यहाँ पर मैं ये निकालूंगी सेंटर में। देखिए यहाँ से ये मैंने डाला और मैं ये आईज के पास में इस वाइट पोर्शन पे ही जो ये मैंने वाइट नोज बनाई है इसके पोर्शन पे ही मैं यहाँ पर निकालूंगी ये थोड़ा सा इस जगह पे, देखिए आईज के पास में, ये देखिए यहाँ पर आया, क्योंकि ये यहाँ दिखेगा भी नहीं इसके जो फर है उसके कारण। तो ये थोड़ा सा लिया यहाँ से और उसके बाद में इस जगह पे जैसे यहाँ से निकाला है सेम इस जगह पे, ये देखिए आप ध्यान से, यहाँ से मैं वापस ले लूंगी इधर पे ही। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको ये ये यहाँ पर आ गया, देखिए आप ये दिख भी नहीं रहा है। और उसके बाद में हम यहाँ पर थोड़ा सा इसको खींच के देखिए इसको थोड़ा सा खींचेंगे और यहाँ पर हम इसको टाइटली नॉट बांध देंगे, एक बांध लेंगे इसको थोड़ा सा इस तरह से टाइट करके, जिससे ये नोज की शेप जो है देखिए ये थोड़ी सी ऐसे ऊपर की तरफ जो टेडी की होती है वो चली जाती है। देखिए एक तरह, और ये यहाँ पर नहीं दिखता क्योंकि ये इसके नीचे आ, चला जाता है। तो इसको इस तरह से करके और यहाँ पर आप इसकी एक दो बार नोट नॉट बांध लीजिए ताकि ये मजबूत रहे और उसको फिर यहाँ पर आप कट कर लेंगे।
देखिए ये हो गया। अब इसको यहाँ पर हम काट देंगे। ये तो होगी इसकी आईज की फिनिशिंग। ये देखिए ये इस तरह से आई है आईज की फिनिशिंग, इस तरह से ये नोज, टेडी की नोज की फिनिशिंग आई। अब हम इसका यहाँ पर एक माउथ बना लेते हैं। जो इसका माउथ होता है वो हम धागे से बनाएंगे, एम्ब्रॉयडरी वाली थ्रेड से। अब रेड से बनाइए, ब्लैक से, ब्राउन से, जो भी आपके पास है अवेलेबल उससे आप ये इसको बना सकते हैं। अब मैं आपको वो दिखाती हूँ। देखिए अब इसकी ये माउथ बना लेते हैं। मैंने ये रेड वाला जो एम्ब्रॉयडरी का थ्रेड है वो डाला हुआ है, ये भी मैंने डबल डाला हुआ है। अब आपकी मर्जी, आप डबल डालिए सिंगल, वो आप बना सकते हैं। आप देखिए इसकी जो यहाँ पर जहाँ पर मैंने ये एंटर किया था, ये जो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको इस तरह का लग रहा है, थोड़ा अंदर गया हुआ, यहीं से मैं इसको डाल देती हूँ सुई को, और यहाँ नोज के पास यहाँ पर सेंटर में देखिए यहाँ पर मैं निकालूंगी इसको, इस सुई को बिल्कुल एग्जैक्ट इस जगह इस वाले कपड़े पे, ताकि ये बिल्कुल ये देखिए इस तरह से आए ये। अब इसको यहाँ से आ गया ये, अब देखिए ये इस तरह से आएगा, इस तरह से यहाँ पर सेंटर, यहाँ से मैं दोबारा सुई डालूंगी, इसको थोड़ा सा ऐसे ढीला ही छोड़ रही हूँ मैं अभी, और यहाँ से हम दोबारा सुई निकालेंगे। अब जहाँ तक आपको बनाना है, या तो आप पहले से निशान बना लीजिए, अगर आपको आइडिया नहीं आ रहा है तो आप पहले से मार्क्स लगा लीजिए। तो जैसे अगर आपको पता लग रहा है तो यहाँ पर आप इसको निकाल लीजिए। देखिए ये इस जगह पे आ गया, ये मैंने लिया, ये देखिए इस जगह ये आ गया, सी ये वाला चीज आ गया इसका। उसके बाद फिर यहाँ से ही दोबारा से ही जैसे ये है यहाँ से ही मैं लूंगी दोबारा से, और सेम इसकी सीध में यहाँ पर मैं निकालूंगी। देखिए अब ये आपने ध्यान रखना है, या तो पहले मार्क लगा दीजिए, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम आपको आना चाहिए। ये इस तरह से पकड़िए इसको थोड़ा सा और ऐसे खींच दीजिए, देखिए धागे को। तो दोनों धागे आपने लेने हैं, दो लीजिए या एक लीजिए, वो आपकी मर्जी है। ये देखिए इस तरह से ये आ गया, यहाँ पर ये माउथ बन गया एक साइड से। अब ये वाला इधर जाएगा और ये इसका दूसरा माउथ बन जाएगा यहाँ से। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, इसको थोड़ा सा ले लेती हूँ, देखिए ध्यान से, यहाँ से मैं इसको इस तरह से लूंगी, बहुत छोटा सा सिलाई लेके इसको भी आप एक साइड कीजिए धागे को। ये देखिए ऐसे ये आ गया, ये बन गया। अब ये जो मैंने छोड़ा था इसका छोटा सा ये टुकड़ा, इसको मैं यहाँ पर फिर से बांध दूंगी। ये देखिए इस तरह से ये माउथ बन गया है। यहाँ से इस तरह से दोबारा से इसको दो तीन गांठ लगा दीजिए।
और उसके बाद आप इस धागे को कट कर लीजिए। ये आ गया। अब इसको मैं यहाँ पर कट कर लेती हूँ। तो देखिए, ये टेडी का हमारा माउथ कितना प्यारा सा बना है, बहुत ही सुंदर सा। अब इसको थोड़ा सा मैं सजाने के लिए एक रिबन ले रही हूँ। रिबन भी इसको आप लगा सकते हैं। तो रिबन को आप जैसे भी नॉट बनाइए, जैसे आपको आता है उस तरह से आप इसका नॉट बनाइए। देखिए, जैसे इस तरह से लिया मैंने और दो उंगलियों में और इसको यहाँ पर गांठ लगा दिया मैंने। अब ये आप अपने हिसाब से खींच दीजिए, आपको कितना चाहिए वो उस हिसाब से ले लीजिए आप। देखिए, छोटा चाहिए छोटा कर लीजिए, बड़ा चाहिए बड़ा कर लीजिए। अब जैसे मेरा छोटा सा टेडी है इसलिए मैं इसको थोड़ा सा छोटा ही ले लेती हूँ। देखिए, इसको यहाँ पर टाइट कर दिया। जितना भी आपको चाहिए बड़ा छोटा आप उस हिसाब से लीजिए और इसको यहाँ पर काट दीजिए। देखिए, ये हमारा रिबन बनके रेडी है। अब इसको हम यहाँ पर लगा सकते हैं। अच्छा, इसको आप, आप इसको सी भी सकते हैं, जो आपकी मर्जी। आप इसको सिला भी, सिल भी सकते हैं थोड़ा सा, और नहीं तो आप इसको ग्लू से चिपका भी सकते हैं। देखिए, अब ये जो है इसको मैं थोड़ा सा ग्लू लगा के और इसको, अच्छा ग्लू मैं इधर ही लगा दूंगी ताकि ये भी इसका छुप जाए। जो हमने नीचे ये नॉट्स बना दिए थे, अब वहां पर भी लगा सकते हैं, थोड़ा नीचे भी लगा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, कहीं पर लगाइए। तो ये इसका छुप गया। अब आप इसमें देखिए, ये हमारा टेडी बन के बिल्कुल रेडी है। अब आप इसकी थोड़ी सी वो कर दीजिए। आशा करती हूँ कि आज का मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा औरों के साथ, और देखते रहिए मेरी channel softtoysmadeinindia। और जहाँ जहाँ पर आपको लगे कि थोड़ा सा ये बंद है तो उसको सुई से आप निकाल दीजिए फिनिशिंग करके। और ये देखिए, हमारा क्यूट सा प्यारा सा टेडी बनके बिल्कुल रेडी है। Thank you.